Welcome friends in healths rainbow. दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे भाप लेने के 10 फायदे, मतलब बात करेंगे benefits of steaming. सबसे पहला फायदा ये होता है कि जो लोग भाप लेते हैं उससे क्या होता है, उनके चेहरे पे, जो लोगों के चेहरे पे ब्लैक हेड्स होते हैं, आपने देखा होगा नाक पे इस तरीके के निशान वगैरह होते हैं या चेहरे पे निशान होते हैं, यदि वो हफ्ते में दो बार स्टीम लेते हैं तो उनसे क्या होता है, उनकी ये समस्या जो होती है हमेशा के लिए खत्म हो जाती है। दूसरा फायदा ये होता है कि जिनका चेहरा ड्राई होता है वो भी यदि स्टीम वगैरह लेते हैं तो उनके जो चेहरे की जो ड्राइनेस है वो खत्म हो जाती है और चेहरे पे क्या होता है, एक तरीके से निखार आना जो होता है वो शुरू हो जाता है, चेहरा जो होता है मॉइस्चराइज रहता है। तीसरा फायदा ये होता है कि जिन लोगों के चेहरे पर बहुत ज़्यादा पिंपल, मुहासे वगैरह निकलते हैं, यदि वो जो होते हैं भाप लेते हैं, स्टीम लेते हैं हफ्ते में दो बार, तो उनसे क्या होता है, फ़ायदा क्या होता है कि उनको आगे चलकर क्या होता है कि जो चेहरे पर पिंपल, मुहासे वगैरह की समस्या जो होती है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाती है। उसके अलावा रेगुलर भाप लेने से क्या होता है कि आपकी त्वचा में क्या होता है, एक प्राकृतिक चमक, प्राकृतिक निखार आता है, चेहरे पर ग्लो आता है। उसके अलावा क्या होता है कि जो स्किन के अंदर की जो ब्लड वेसल्स होती हैं फैलती हैं, ऐसे में क्या होता है, चेहरे पर ऑक्सीजन का प्रभाव बेहतर होता है और जो क्या होता है आगे चल के आपके चेहरे में ग्लो को और बढ़ाता है, चेहरे पे और ज़्यादा निखार लाता है। उसके अलावा जिन लोगों के अंदर झुर्रियों की प्रॉब्लम होती है, फेस पर झुर्रियों की प्रॉब्लम होती है, फेस पर काले धब्बे की, काले निशान की जो होते हैं जिन लोगों के, तो यदि ऐसे लोग क्या करते हैं कि भाप लेते हैं तो उससे क्या होता है कि झुर्रियाँ खत्म होती हैं तथा साथ साथ में जो काले निशान होते हैं चेहरे पर, उससे भी काफ़ी हद तक छुटकारा मिलता है। उसके अलावा क्या करता है कि यदि हम भाप लेते हैं उससे क्या होता है, हमारे शरीर की जो होती है इम्यूनिटी बढ़ती है, साथ में फेस की इम्यूनिटी भी बढ़ती है, जिससे क्या होता है फेस पे इन्फेक्शन वगैरह जो होने के चांसेस जो होते हैं वो कम हो जाते हैं। उसके अलावा क्या होता है, गर्म भाप लेने से क्या होता है कि जो ब्लड वेसल्स होती हैं, रक्त की धमनी का विस्तार होता है और ब्लड सर्कुलेशन बेटर होता है, उससे इम्प्रूवमेंट आती है। उसके अलावा जैसा लोग आप जानते हैं कि भाप लेने से शरीर में बैक्टीरिया और कीटाणुओं के खिलाफ क्या होता है, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है, मतलब इम्यूनिटी बढ़ती है, जिससे क्या होता है कि आगे चल के आपकी जो नाक संबंधी समस्या, जिन लोगों की नाक खुलती नहीं है या रेगुलर नज़ला वगैरह रहता है, उससे काफ़ी फ़ायदा होता है।
उसके अलावा भाप लेने से क्या होता है, गर्म पानी का भाप लेने से क्या होता है, नाक और गले के माध्यम से फेफड़ों तक जो क्या जो भाप पहुंचती है, जिससे क्या होता है सर्दी खांसी आराम में, सर्दी खांसी में अच्छी तरीके से आपको आराम मिलता है। उसके अलावा आपके जो फेफड़ों के अंदर जो जमा हुआ जो कफ होता है वो भी बाहर निकल कर आता है, और जिससे क्या होता है कि आगे चलकर आपको अस्थमा जैसी बीमारी, ब्रोंकाइटिस जैसी बीमारी या दूसरी अन्य अन्य लंग्स की जो समस्याएं होती हैं, आप उससे अपने आप को सुरक्षित रख सकते हैं। सो, उम्मीद है आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ शेयर करें और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब करें। With this, thank you very much for watching Healths Rainbow.